हेलो फ्रेंड्स तो आज हम देखेंगे टार्जन सीरीज की एक ओर डिफ्रेंड मूवी जहां कुछ लोग एक ऐसे मेटियोराइट को खोजने जाते हैं जिसने दर्ती से डाइनसोर का खात्मा कर दिया था तो मूवी शुरू करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइ मूवी की शुरू में हमें दिखाया जाता है कि कैसे एक पहाट के साइस का मीटियोराइट दर्ती के तरफ बढ़ रहा है और देखते ही देखते पूरे प्लैनेट से लाइफ का नामों निशान मिटा देता है यहां से सीन शिफ्ट होकर प्रेजन डे में आता है जहां हम ग् करने पर भी वो उस मेटियोराइट तक नहीं पहुच पाते जो जंगल के किसी रैसे में इकोने में छुपा हुआ है और जोन इसे एक मिच समझ कर फाइनल इस पूरे रिसर्च को बंद करने का फैसला लेता है जेम्स उसे समझाता है कि यह सब कहानिया नहीं बलकि सच है और इस मेटियोराइट से वो अनलिमिटीड एनरजी जनरेट कर सकते हैं लेकिन जोन उसे भी वापस अपनी फैमली के पास जाने को कहता है लेकिन जेम्स कहता है कि वो यहीं रूख कर इस पर और रिसर्च करना चाता है और वो उसे वहीं छोड़कर निकल जाते हैं यहां से थो पाकत के आगे नहीं टिक पाता कार्चेक उसे जिन्दा छोड़ देता है लेकिन वो दोके से उस पर पीछे से हमला करता है और उसे मार कर कुद क्लैन का लीडर बन जाता है सब गोरिला यह देखकर बहुत दुखी होते हैं लेकिन कोई टबलेट का सामना करने की हिमत नहीं दिखा पाता इधर वापस जाते वे जोन के हलिकोप्टर में कुछ गड़बढ हो जाती है जिससे कोर्स चेंज होकर वो जंगल के एक अंजान हिस्से में आ जाते हैं पाइलट किसी तरह हलिकोप्टर को कंट्रोल करता है और तबी जोन की नजर उस मीटियोराइट पर पा हुआ था वो समझ जाता है कि जेम सच बोल रहा था और तुरंत पाइलेट को नीचे उतारने को कहता है पाइलेट और फैमिली को वहीं छोड़कर वो अकेला ही इसे चेक करने जाता है और एक संक्रे रास्ते से होता हुआ आगे बढ़ता है वहाँ उसे केव से कुछ रो जहां रास्ते में उसे एलेस मिलती है इससे पहले कि वो निकल पाए सामने बना एक वोलकैनो एक्टिव हो जाता है और वो लोग किसी तरह उसे बचते हुए हेलिकोप्टर तक आते हैं इधर हम जंगल में देखते हैं कि केला का बेटा केलते वक्त एक पाड़ी से नीचे ग पाती अचानक वहां मोसम बदल जाता है और जोन को लगता है कि ये शैद इसी टुकड़े की वज़ा से हो रहा है तब ही उनके हेलिकोप्टर पर बिजली गिरती है और वो एक पाड़ी में क्रेश हो जाता है केला भी हेलिकोप्टर को क्रेश होते वे देख लेती है और गोरिलास के बीच देखकर वो डर जाता है टबलेट को भी उसका यहाँ आना बिलकुल पसंद नहीं आता लेकिन केला अपने बेटे की तरह उसे प्रोटेक्ट करती है उदास जोन खूत को बहुत अकेला फील करता है लेकिन फिर गोरिला के बाकी बच्चों के साथ गूल मिल जल्दी काफी टाइम भी जाता है जहां उसे बड़ा होते होे देखते हैं और पता चलता है कि जंगल अब उसे टारजन के नाम से जानता है यानी एक बीना बालो वाला गोरिला वो वहां जान्वरों से काफी चीज़े सीखता है और जल्दी न की भाशा भी समझने लगता ह एक दिन ऐसी ही जंगल में घूमते वे उसे कुछ आवाजे सुनाई देती हैं और जाकर देखने पर उसे वहाँ कुछ इंसान नजर आते हैं पता चलता है कि ये कुछ टूरिस्ट है जो यहाँ सफारी करने आये हैं और इनका ओपरेटर वही जेमस नाम का साइन्टिस्ट है जिसे हमने मूवी की शुरू में देखा था वो अपनी बेटी जेन के साथ मिलकर कुछ पैसे कमाना चाता है ताकि मीटे और डूरने की रिसर्च पर काम कर सके टारसन में उनका पीछा करते हुए उनके कैम्प तक आता है जहां वो देखता है कि जेन और उसके डैट कुछ बात कर रहे हैं उनकी बातों से पता चलता है कि जेन शेहर में अपनी मॉम के साथ रहती है और बस अपने डैट से मिलने यहाँ आई है टार्जन अपने जैसे ही लोगों को देखकर बहुत एकसाइटीड होता है और पूरी रात महीं पेड़ पर गुजारता है अगली सुबह हम देखते हैं कि जैमस इन टूरिस को जंगल की सैर पर ले जाता है जहां एक लड़के के पीछे एक बड़ा सा पक्षी पड़ जाता है जैन उसे बचाने के लिए उस पक्षी को अपने और अट्रैक करती है लेकिन इससे वो खुद उनके पीच फस जाती है देखता है कि उसकी और जैन की बोड़ी में बहुत सिमिलेरिटीज हैं फिर वो कुछ पत्यों से उसके घाव को ठीक करता है जिससे जैन को होश आ जाता है वो टार्जन के एक हलकी सी जलक देखती है लेकिन जहर के असर से फिर भेहोश हो जाती है सुबह जैन किसी तरह पस छोड़ने जाता है और जाते हुए जैन अपने मददगार के लिए कपड़ा वहाँ फैंकती है आगे हम टार्जन को देखते हैं जिसके मन में हजारों सवाल चल रहे हैं कि आखिर वो कौन है और यहां तक कैसे पहुँचा तब ही उसे एक जगा वो क्रेश हेलिकोप्ट दिखता है और चेक करने पर उसे अपनी फैमली फोटो मिलती है यहां उसे एक चाकू और वो मीटियोर का टुकडा भी पढ़ा हुआ मिलता है और वो इन सब चीजों को अपनी गुफा में ले आता है आगे का सीन काफी टाइम बात का है जहां हम देखते हैं कि टबलेट उस उसकी चीजों से छेट खानी कर रहा है यहां वो गलती से हेलिकोप्टर का एमर्जेंसी बीकन एक्टिवेट कर देता है लेकिन तबी टार्जन वहां आकर उसे भगा देता है यहां से सिंग शिफ्ट होकर क्रेस्टो कंपनी के हैटकौर्टर में आता है जहां पता चलता है क कि वो लोग जोन की अधूरी खोच को पूरा करने वाले हैं क्योंकि अगर वो मीटियोर उने मिल गया तो उसके अनलिम्टिट एनरजी से वो बहुत प्रॉफिट कमा सकते हैं यहीं हम जेन को भी देखते हैं जो जानवरों को बचाने वाले एक अफ्रीकन एंजियो में काम क करता है जंगल में टारजन भी उस हेलिकॉप्टर को कैmper की तरफ जाते हुए देखता है और जल्दी ही कुद भी वहां पहुँच जाता है वहां वो जेन को देखता है और तुरंत उसे पहचान जाता है रात को वो छुपकर जेन के टैंट में जाता है और वहां रखी उन्ने में बहुत खत्रा है और कहीं ऐसा ना हो कि उसका हाल भी जोन जैसा हो जाए लेकिन विलियम को इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और वो उसे धमकी देता है कि अगर उसने उसका साथ नहीं दिया तो उसे और उसकी बेटी को बहुत प्रॉबलम हो सकती है जेन को उसे फोलो कर रहाता उसके पीछे नदी में कूटता है और उसे ढूंटता हुआ एक बीच तक आता है वहां वो देखता है कि एक मगरमच ब्योश पड़ी जेन की तरफ बढ़ रहा है और वो तुरंत उसे बचाने जाता है इससे पहले कि मगरमच जेन को खा पाए टार्जन वहां कर उसे रोक लेता है उन दोनों में एक खतरनाक लड़ाई होती है जहां दोनों एक दूसरे पर भारी पड़ते हैं लेकिन एंड में टार्जन अपने चाकु की मदद से उसे मार डालता है जल्दी ही जेन को होश आ जाता है और टार्जन को देखकर वो समझ जाती है कि पिछली बार उसे बचाने वाला यही था जेन देखती है कि वो जादा वर्ट नहीं बोल पाता लेकिन किसी तरह वो एक दूसरे को अपना नाम बता देते हैं टार्जन उसे जंगल की सैय करवाता है और ऐसा लगता है जैसे वो एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं उसे पता है कि ग्रेस्टो कमपनी का असली वारिस यही है और अगर यह वापस आ गया तो यह कमपनी उसके हाथों से चली जाएगी यह सोचकर वो टार्जन को शूट करने की कोशिश करता है लेकिन जेन उसे बचा कर वहां से ले जाती है विलियम उनका पीछा करता है और वो उससे बचते हुए जंगल के एक ऐसी हिस्से में आ जाते हैं जो देखने में किसी दूसरी दुनिया जैसा है पता चलता है कि हजारों सालों से निकलती मीटियोर के एनरजी ने यहां के एन्वाइमेंट को बिल्कुल बदल दिया है जिससे यहां कुछ अजीब और खतरनाक जीब पैदा हो गए है तब ही पेडों से निकली कुछ आदम को और बेले उन्हें पकड़ लेती है और एक मोंस्टर जैसा दिखने वाला जीब उन्हें मारने की कोशिश करता है तारजन चाकू की मदद से किसी तरह जेन और खुद को बचा लेता है और वो लोग तुरंत वहां से निकल जाते हैं आगे बढ़ते हुए वो लोग उसी गुफा में आते हैं जहां वो मीटियोराइट रखा हुआ है और तारजन को यहां अपने डैट की पुरानी कुलाडी मिलती है जेन भी समझ जाती है कि यही वो जगा है जहां ग्रेस्टोक और उसकी फैमिली मारे गए थे और तारजन असल में उनका बेटा जोन ही है तब ही अचानक वो मीटियोराइट चमकने लगता है और वो दोनों डर कर महां से बाहर भाग जाते हैं आगे तारजन उसे अपनी मौम से मिलवाता है लेकिन टबलेट एक और इंसान को वहां देख कर बहुत नाराज होता है वो टारजन को मारने के लिए उस पर हमला करता है लेकिन टारजन की ताकत के आगे नहीं टिक पाता और उसे हरा कर टारजन क्लैन का नया लीडर बन जाता है जेन उसे कहती है कि उसके डैड उसे डूना नहीं छोड़ेंगे और इससे गोरिला क्लैन को खत्रा हो सकता है इसलिए वो टार्जन को उसे वापस कैम्प में छोड़ने को कहती है कैम्प में विल्यम की नजर उस टुकडे पर पड़ती है और वो उसे जेन के गले से निकाल लेता है ये देखकर टार्जन उसे बचाने आता है लेकिन विलियम जिसे शैद इसी मोके की तलाश थी उसे शूट करने लगता है तब ही उनका पीछा करती हुई केला भी वहां आजाती है और इससे पहले कि टार्जन उसे रोख पाए विलियम केला को शूट कर देता है फिर वो जेन के साथ साथ तारजन को भी कहित कर लेता है लेकिन राट को कुछ गुरिला उसे चुड़ा लेते हैं और तारजन केला की बोडी लेकर वहाँ से चला जाता है आगे विल्यम जेन से कहता है कि अगर वो उन्हें मीटियोर तक नहीं ले गई तो वो टार्जन और उसके गैंग को माट डालेगा और डर कर जेन उसकी मदद करने को तयार हो जाती है इधर टार्जन देखता है कि केला भी जिन्दा है और वो उसके घाफ को ठीट करने लगता है तब ही उसकी नजर वीलियम के हेलिकोप्टर्स पर पड़ती है जो जेन के साथ मेटियोर के तरफ जा रहे हैं वो भी उनके पीछे जल्दी ही वहां तक पहुंच जाता है और देखता है कि विलियम ने वहां पूरा पेस बना लिया है पता चलता है कि विलियम उस पूरी जगा को ब्लास्ट करने वाला है और जेन और उसके डैड भी अंदर ही कैद है टार्जन किसी तरह छुपता हुआ गुफा के अंदर जाता है जहां वो गाड को भेहोश करके जेन और उसके डैड को छुडा लेता है वहां वो दोनों विलियम को रोकने जाते हैं और जेम्स बॉम की केबल काटने के लिए वहीं रुख जाता है विलियम भी देखता है कि डैडोनेटर काम नहीं कर रहा है और तब ही उसे टार्जन और जेन दिखते हैं वो समझ जाता है कि ये सब इनी की वज़ा से हुआ है और इससे पहले कि वो उने कोई नुकसान पहुचाए तार्जन आवाज दे कर जंगल के अपने साथियों को बुला लेता है विलियम और उसके आदमी उनका मुकाबला नहीं कर पाते और तार्जन विलियम को पकड़ लेता है तब ही अचानक वहाँ जमीन फटने लगती है और सब लोग अपनी जान बचाने के लिए इदर उदर भागने लगते हैं जेन को अपने डैट की याद आती है जो अभी भी नीचे गुफा में फसे हैं लेकिन वो उने बचाने के लिए कुछ नहीं कर पाती विलियम जान बचाकर एक हेलिकोप्टर में वहाँ से भागने लगता है लेकिन टार्जन उसे रोकने के लिए एक बड़े पत्थर को उनकी तरफ फैंकता है पत्थर लगने से हेलिकोप्टर का बैलेंस भिगर जाता है और वो नीचे खाई में गिर कर क्रैश हो जाता है आगे हम देखते हैं कि वहाँ सब कुछ नॉर्मल हो गया है और टार्जन जेन को लेकर अपने क्लैन के पास आता है वहाँ वो केला को देखते हैं जो अब बिल्कुल ठीक है और जेन को मिलकर बहुत कुछ होती है जेन टार्जन का जंगल के लिए प्यार देखकर खुद भी वही रहने का फैसला करती है और कहती है कि वो दोनों मिलकर यहां की हिफाज़त करेंगे एंड सीन में हम देखते हैं कि जेम्स किछी तरह वहाँ से बच किया है और उसके हाथ में एक बहुत बड़ा मीटियोर का टुकड़ा है और इसी के साथ हमारी मूवी खतम हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इमूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू